नमस्कार, हमारे सभी दर्शकों का अपनों से पूछो प्रोग्राम में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं अश्विन।
और मैं हूं ऋचा। आप सभी इस कार्यक्रम को देख रहे हैं किसान नेटवर्क के यूट्यूब चैनल पर। किसान भाइयों, वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ ही बेल आइकन दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको तो पता ही है, हम अपनों से पूछो का एपिसोड सप्ताह में दो बार लेकर आते हैं, जहां बात होती है तो हमारे देश के किसानों और उनसे जुड़ी समस्याओं पर। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी से मदद मिली है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।
जी बिल्कुल, और हम कोशिश करते हैं कि किसान मित्रों और एक्सपर्ट की मदद से इन समस्याओं को सुलझाया जाए, क्योंकि हमारे किसान मित्र अपनों से पूछो पर भरोसा करके Mera Gaon App के जरिए भेजते हैं अपना सवाल। 7289000900 के जरिए भी हमें Call रिकॉर्डिंग, WhatsApp मैसेज पर भी आपके बहुत से सवाल मिल रहे हैं। साथ ही हम रिक्वेस्ट करेंगे कि आप अपने आसपास के किसानों को अपनों से पूछो के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा बताएं, ताकि वो भी आपकी तरह इस सेवा का लाभ उठा सके।
तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज का एपिसोड, और सबसे पहले लेते हैं धान की फसल के बारे में कुछ जानकारी। धान की खेती पूरे विश्व में बड़े पैमाने में की जाती है और ये पूरे विश्व में पैदा होने वाली प्रमुख फसलों में से एक है। भोजन के रूप में सबसे ज़्यादा उपयोग होने वाला चावल इसी से प्राप्त किया जाता है। खाद के रूप में अगर बात करें तो यह सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि अधिकांश देशों में मुख्य खाद है।
विश्व में इसकी खपत अधिक होने के कारण यह प्रमुख फसलों में शुमार है। चावल के उत्पादन में चीन पूरे विश्व में सबसे आगे है और उसके बाद दूसरे नंबर पर भारत है। पूरे विश्व में मक्का के बाद अनाज के रूप में धान ही सबसे ज़्यादा उगाया जाता है। धान की उपज के लिए 100 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। भारत में धान की खेती बड़े पैमाने पर की जाती है। पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, पंजाब, हरियाणा और तमिलनाडु जैसे कई ऐसे राज्य हैं जहां मुख्य रूप से धान की खेती होती है। झारखंड जैसे राज्य के क्षेत्रों में धान की खेती 71% भूमि पर उगाया जाता है। यहाँ राज्य की बहुसंख्यक आबादी का प्रमुख आहार चावल ही है।
अब इसी के साथ बढ़ते हैं आज के पहले सवाल की तरफ, जो पूछा है मुस्तकिम खान जी ने। इनका सवाल है कि धान की ज़्यादा पैदावार के लिए क्या उपाय करें। मुस्तकिम जी की इस उलझन को सुलझाते हुए हमारे साथी किसान ने कहा है कि 100 से 130 kilo DAP, 70 kilo MOP, 40 kilo urea एवं 25 किलो जिंक प्रति हेक्टेयर की दर से रोपाई के समय प्रयोग करें तथा यूरिया की 60 से 80 किलोग्राम मात्रा रोपनी के 4 से 5 सप्ताह बाद प्रति हेक्टेयर खेत में लगाएं। अधिक लाभ के लिए संकर धान को सामान्य धान से अधिक समन्वित पोषक तत्वों की आवश्यकता पड़ती है। इसके लिए 150 किलोग्राम नाइट्रोजन, 75 किलोग्राम फास्फोरस तथा 60 किलोग्राम पोटैश एवं आवश्यकता अनुसार 25 किलोग्राम जिंक सल्फेट प्रति हेक्टेयर के हिसाब से इस्तेमाल करें।
मुस्तकीम जी के सवाल का जवाब हमारे एक और साथी किसान ने देते हुए कहा है कि धान की अच्छी उपज के लिए अपने धान में खरपतवार ना लगने दें, कीड़े लगने से बचाएं और जितना धान को पोषक तत्वों की ज़रूरत है उतना उन्हें प्रदान करें। फूल खिलने की अवस्था पानी के लिए अति संवेदनशील है। पाया गया है कि धान की अधिक उपज लेने के लिए लगातार पानी भरा रहना आवश्यक नहीं है। इसके लिए खेत की सतह में पानी अदृश्य होने के एक दिन बाद पाँच से सात सेंटीमीटर सिंचाई करना सही रहता है।
अब इसी के बाद बढ़ते हैं आज के अगले सवाल की तरफ। करनाल सिंह जी पूछ रहे हैं, धान पर फूल कम बन रहा है, क्या करें? साथ ही किसान ने जवाब देते हुए कहा है कि धान में फूल निकलने की अवधि एक से सात दिन तक होती है। ध्यान रहे, सात दिन तक आपको कोई भी कीटनाशक, खरपतवार नाशक या फिर फफूंद नाशक स्प्रे नहीं करना है। फास्फोरस और पोटैश की पूर्ति करें। करनाल सिंह जी, इस उपाय को करें और फिर हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको कितनी मदद मिली है।
हमारा तीसरा सवाल मिला है हमें जाहिद हुसैन जी का। इनकी समस्या है कि इनकी धान की बाली इस बार छोटी आई है, पैदावार कम निकल रही है, क्या करें? उनकी इस समस्या का समाधान करते हुए हमारे कृषि एक्सपर्ट ने कहा है कि कंडुआ रोग यानी फॉल्स म्यूट की वजह से फसल उत्पादन पर असर पड़ता है, अनाज का वजन कम हो जाता है और रोग अंकुरण में भी समस्या आती है। ये रोग जहां उच्च आर्द्रता और 25 से 35 सेंटीग्रेड तापमान होता है वहां पर ज़्यादा फैलता है। ये हवा के साथ एक खेत से दूसरे खेत में उड़कर जाता है और फसल को संक्रमित कर देता है। इसमें शुरुआतों में पीली गांठ पड़ती है जो बाद में वो काली पड़ जाती है।
किसान साथियों, रोग से बचने के लिए शुरू से ही ध्यान देना चाहिए। हमेशा बीज उपचार के बाद ही धान की बुवाई करनी चाहिए, क्योंकि इसके स्पोर बीज के साथ रह जाते हैं। अगर शुरू में ही इसके लक्षण दिखे तो कार्बोडाजिम 50 डब्ल्यू पी दो सौ ग्राम अथवा प्रोपिकोनाजोल 25 डब्ल्यू पी दो सौ ग्राम को 200 लीटर पानी में घोलकर प्रति एकड़ की दर से छिड़काव करने से रोग में मुक्ति मिलेगी।
इसी के साथ किसान भाइयों, आप भी बड़ी आसानी से इनकी तरह अपनी परेशानी हमसे साझा कर सकते हैं। Mera Gaon ऐप डाउनलोड करके लॉगिन के बाद अपनों से पूछो के जरिए अपना सवाल हमें भेजें। साथ ही 7289000900 पर कॉल रिकॉर्डिंग, WhatsApp और मैसेज के जरिए भी आप अपनी समस्या हमारे साथ साझा कर सकते हैं। साथ ही वीडियो के नीचे बने थंब को दबाकर वीडियो को लाइक करें, साथ ही बेल आइकन पर जाकर वीडियो को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे अगले वीडियो की जानकारी सबसे पहले पहुंचे आप तक। और जब हम आपको इतनी अच्छी अच्छी खेती से जुड़ी जानकारी दे रहे हैं तो इस वीडियो को अपने बाकी किसानों भाइयों के साथ शेयर करना तो बनता है। अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सूरज जी ने पूछा है कि धान की खेती करनी है, कौन सा पौधा लगाएं जिससे धान का ज़्यादा उपज हो। उनके इस सवाल पर हमारे साथी किसान ने कहा है कि सीधी बुआई की किस्में असिंचित दशा में है। गोविंद, नरेंद्र 118, नरेंद्र सत्तानवे, शुष्क सम्राट, वारणी दीप, नरेंद्र लालमती, नरेंद्र आदि है। आप इन किस्मों में से किसी की भी बुआई कर अच्छी फसल पा सकते हैं।
सूरज जी के बाद अब लेते हैं ओम प्रकाश जी का सवाल। इन्होंने पूछा है कि धान के प्लांट सूख रहे हैं और कीड़े लग रहे हैं, ये क्यों होता है और इसका क्या निवारण है? ओम प्रकाश जी की परेशानी का हल बताया है हमारे किसान मित्र ने और इन्होंने कहा है कि धान को सूखने से बचाने के लिए किसी प्रमाणित एंटीबायोटिक के साथ कॉपर सल्फेट से बीजों के उपचार की सलाह दी जाती है। साथ ही कीड़े लगने के रोकथाम के लिए कार्बोफुरान तीन प्रतिशत बीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से तीन से पाँच सेंटीमीटर स्थिर पानी में अथवा कार्टपा हाइड्रोक्लोराइड चार प्रतिशत अट्ठारह किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से तीन से पाँच सेंटीमीटर स्थिर पानी में घोल बनाकर छिड़काव करना चाहिए।
ओम प्रकाश जी की तरह अगर आप भी धान के सूखने और कीड़े लगने से परेशान हैं तो आप भी इस उपाय को अपना सकते हैं। अगला सवाल बबलू यादव जी का है। ये कह रहे हैं कि इनके धान में पीलापन है, क्या करें? इस पर हमारे किसान दोस्त ने जवाब दिया है कि धान में पीलापन पोषक तत्वों की कमी के कारण होता है। इसके नियंत्रण के लिए धान की फसल में यूरिया 2 किलोग्राम प्रति एकड़ 200 लीटर पानी और जिंक सल्फेट 1 किलोग्राम प्रति एकड़ 200 लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव करें।
शिवपाल सिंह जी पूछ रहे हैं, धान की बाली सफ़ेद पड़ रही है और नीचे गलन भी हो रही है, कारण बताएं। शिवपाल सिंह जी की इस समस्या के पीछे कारण बताते हुए हमारे साथी किसान ने कहा है, नाइट्रोजन खाद की अधिकता, रात्रि तापमान 20 से 25 डिग्री सेल्सियस, गीली पत्तियां, ओस की अधिक आर्द्रता या नमी इस रोग को बढ़ाने में सहायक है। 15 जुलाई के बाद रोपित फसल में यह बीमारी ज़्यादा लगती है। पत्तियों पर बीमारी का एक भी धब्बा दिखाई देते ही छिड़काव के लिए कार्बनडाजिम 50 डब्ल्यू पी 400 ग्राम या बीम 120 ग्राम को 200 लीटर पानी में घोल बनाकर प्रति एकड़ छिड़काव करें।
बालियों पर 50 प्रतिशत फल निकलने के समय छिड़काव दोहराएँ। छिड़काव 12 बजे के बाद ही करें।
शिवपाल जी की समस्या तो सुलझ गई। अब हम लेते हैं अमरपाल जी ने क्या सवाल पूछा है। इन्होंने कहा है कि इनके धान में पानी भरने से धान काली पड़ गई है, क्या करें? इस पर किसान मित्र ने अपील की है कि खेतों में बारिश का पानी न खड़ा होने दें, इससे आगे चलकर फसल को नुकसान पहुँचने की आशंका रहती है। इसके निदान के लिए वैज्ञानिकों ने प्रोपिकोनाजोल यानी टिल्ट एक एम एल प्रति लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करने की सलाह दी है।
दोस्तों, आप भी Mera Gaon App पर अपनों से पूछो या 7289000900 के जरिए ऐसे ही हमसे सवाल पूछ सकते हैं, क्योंकि केवल अपनों से पूछो पर ही मिलेगा सही और गारंटीड जवाब, वो भी एकदम मुफ्त। इसके बाद है राशिद हारून जी का सवाल। ये परेशान है कि धान की फसल लाल हो रही है, इससे कैसे छुटकारा पाएं? उनकी इस परेशानी का हल किया है हमारे कृषि एक्सपर्ट ने। उनका कहना है कि जिंक सल्फेट 100 ग्राम, साथ ही बुझा हुआ चूना 50 ग्राम प्रति नाली की दर से 15 से 20 लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव करें। बुझा हुआ चूना ना होने पर 20 ग्राम यूरिया के घोल में जिंक सल्फेट की 100 ग्राम मात्रा को प्रति नाली की दर से छिड़काव करें, या फिर 500 ग्राम जिंक सल्फेट व 1 किलोग्राम यूरिया 40 लीटर पानी में घोलकर प्रति बीघा 15 दिन के अंतराल पर ही दो बार छिड़काव करें। राशिद जी, आप ये उपाय अपनाएँ और अपनी समस्या को हल करें।
वहीं धर्मवीर जी पूछ रहे हैं कि धान की खेती में पानी लगने के बाद लाल कीड़ा हो रहा है, इसमें क्या लगाएँ जिससे इस समस्या से छुटकारा मिले। धान लाल होने के कई कारण हो सकते हैं। खैरा रोग लगना भी और उच्च तापमान में पत्तियाँ लाल हो सकती है, तो दो चार बारिश होने से स्वतः पत्तियाँ अपने रूप में आ सकती है।
धर्मवीर जी के बाद अब हमें मिला है अगला सवाल सुरेश सागर जी का। इनकी समस्या है कि इस समय इनके धान में टिड्डा है और उससे बाली सफ़ेद पड़ रही है, क्या करें? इस पर हमारे किसान मित्र ने जवाब देते हुए कहा है कि प्लांट होपर को नियंत्रित करने के लिए आसपास के खेतों में खरपतवार हटाना, प्रकाश जाल का उपयोग करना चाहिए, साथ ही नाइट्रोजन युक्त उर्वरकों के भारी उपयोग से बचना चाहिए।
बिल्कुल, और इसके बाद हम बढ़ते हैं अपने आखिरी सवाल की तरफ, जिसे पूछा है गौरी शंकर जी ने। ये कह रहे हैं कि इनकी धान की फसल जड़ से गल रही है, जिससे धान गिर रहा है, क्या करे जिसकी इनकी फसल को नुकसान ना पहुँचे। गौरी शंकर जी की समस्या को हल करते हुए हमारे किसान मित्र ने कहा है कि कार्बनडाजिम मैनकोजेब फफूंदनाशक दवा एक से डेढ़ किलोग्राम की दर से पाँच किलोग्राम यूरिया के साथ मिलाकर प्रति एकड़ बुरकाई करें।
किसान भाइयों, हमने पूरी कोशिश की है कि आपकी धान की फसल से जुड़ी सभी समस्याओं को समाधान करने और इसी तरह से हमें आगे भी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारियाँ लाते रहें। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हमारा अगला वीडियो अपलोड होते ही आपको जानकारी सबसे पहले मिल जाए।
और दोस्तों, हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा किसान हमारे से सवाल पूछें। इसके लिए अपने स्मार्टफोन में Mera Gaon ऐप डाउनलोड करें, लॉगिन करने के बाद अपनों से पूछो पर क्लिक करें और अपना सवाल हमें भेज दें। साथ ही आपके पास अगर स्मार्टफोन नहीं है तो आप 7289000900 पर कॉल रिकॉर्डिंग, मैसेज और WhatsApp के जरिए भेजें अपना सवाल। साथ ही लाइक का बटन दबाएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों किसानों के साथ शेयर करें।
साथ ही हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अब इसी के साथ मुझे यानी ऋचा और अश्विन को दीजिए इजाज़त। अगले एपिसोड में फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए किसान नेटवर्क की तरफ से नमस्कार।